सबी को जैबी फूल जाय सतरंगी सलाम, मैं बापसा की तरफ से अपनी बात रखना चाहूंगी, जैसा बहुत सारे हमाई जो जैनिवेसियों के लोग हैं, उन्होंने बात रख दिया है, मैं बात रखना चाहूंगी कि कैसा हम एक देख रहे हैं, जब से बीजेपी सरकार में आ कि पड़ाई पर अटायक है, यह हमारी उस अधिकार अटायक है, जिससे हम बोलना सीख रहे है, जिससे हम प्रोटेस्ट करना सीख रहे है, जब हम अब इतिहास देख़े हैं, आपनू समृति के बारे पढ़ते हैं, तो हमको पता चलता है, कैसे इन लोगों ने, कितने लोग भी हो चाहिए दुर्गा वहीनी हो चाहिए कैसे भी इनका विंग हो जो भी ब्रामनवादी मनुवादी सोच विचारधार के साथ भारत में आएगा और लड़ाई करेगा और हमारे जो माजनाई तपके के लोगे उन पे अटैक करेगा उसी के रसिस में हम खड़े रहेंगे प आचाँगे इनकी यौनवसटी इनकी सरकार खोल रहे उनकी जोद इस ती आफूरी होग में पते हल जब से सविधान बना है इस सविधान को मानने वाले लोग हैं हम जानते हैं डेमोकरेसी कि है और उस डेमोकरेसी को बनाया रखने के लिए हमें जितना भी डिसेंट करना पड़े घितना भी रिसिस्थ करना पड़े हम करेंगे और यह लाज़जरा उडिवी की बास जैसा और लोगों नहीं बोला है हमAt बलग हुआ जरुत है समझने के ब्रहामनवादी सोच के लोग क्या करना चाहते हैं यह इतना क्या चाहँगром सब्सक्राइब लोग्यृग घ्रमार वठीक कि इनकी जो गुंडागर्दी उसके सामने कुछ भी नहीं है तो मैं आगे एक और चीद कहना चाहूंगी जैसे हमने जेन्यू में देखा निरंतर एभी वी का जो रवया रहा है यह मारते हैं लोगों को फिर यह अपने आपको ही विक्तिम चाहते हैं इनको लोगों को शड़म कैसा मारना चाहिए अपनी प्रोटेस्ट के दोरह कि आप लोगों का इस उनवेस्टे स्पेस में कोई जगह नहीं है और ऐसी लोग जाते हैं चैसे अप लोग फ्रेंटिया ऑमारी नहीं है यह लड़ाई पुराइज समय से शुरू हुए थी जब से मनुसिम्निती बनाता तब से लोग लड़ते हैं और आज तक लड़ते रहेंगे तो RSS BJP चाहे नहेंद मोदी हो, चाहे अमिश्या हो, चाहे इनका कोई भी फासिस नेता हो, उन सब के खिलाफ हमाई लड़ाई जिंदा रहेगी और इसिक साथ J.B. मुल्जार से तरंगी सलाव